हिंदुस्तान में जितना चटपटा, तीखा और मसालेदार खाना खाया जाता है, उतना शायद ही किसी दूसरे देश में खाया जाता हो। सुबह का नाश्ता बटर टोस्ट से शुरू होता है और दोपहर को दाल मखनी, बटर ऑमलेट, पराठे, अमृतसरी कुलचे, शाही पनीर, बटर चिकन, पाव भाजी और न जाने कितने व्यंजनों से लोग खोज से रहते हैं। बटर चिकन और बटर मसाला तो रात में बिना खाए बहुत से लोगों को नींद तक नहीं आती है। आजकल किसी भी ढाबे पर आप चले जाइए, जब भी आप बाहर जा रहे हो तो ढाबे वाला मक्खन ऐसे उड़ेलता है जैसे फ्री में आ रहा हो। खाने के साथ कटोरी में या पराठों के ऊपर मक्खन की एक बड़ी सी टिकिया रख देता है या फिर इस मक्खन को दाल और सब्जी के ऊपर गार्निश कर देता है। खाने वाला भी गदगद हो जाता है कि देखो क्या कमाल का होटल है, पूरा पैसा वसूल करा रहा है। लेकिन कुछ ही लोग जानते हैं कि ये मक्खन नहीं बल्कि घटिया पॉम ऑयल से बनी मार्जरिन है। जी हाँ, मार्जरिन। चौंक गए ना आप? लेकिन ये सच है। मैं जानता हूं आप में से बहुत से लोगों ने आज तक इसका नाम तक नहीं सुना होगा, लेकिन ऐसा ही ये हार्ड सच है जहां पर मक्खन की जगह लोग मार्जरिन का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपसे दाम वसूले जा रहे हैं Dairy Butter के। नमस्कार, मैं हूं कुलदीप द्विवेदी और आप देख रहे हैं वनइंडिया हिंदी। आप और हम में से बहुत से लोग जब ढाबे में खाना खाने जाते हैं तो दाल में मक्खन का तड़का लगवाना बिल्कुल नहीं भूलते। रोटियों को भी मक्खन से चुपड़वा कर खाने की आदत जो पड़ गई है। उनकी दाल तड़का और बटर रोटी में यही घटिया मार्जरिन होता है। लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए इसे जीरो कोलेस्ट्रॉल के नाम पर बांटा जाता है, क्योंकि मेडिकल लॉबी के लोगों को दिमाग में इस बात का बहुत ही बड़ा असर है कि बैड कोलेस्ट्रॉल हृदय घात यानी कि हृदय रोग के लिए बहुत बड़ा कारण है। इसीलिए आजकल जिस भी चीज़ पर जीरो कोलेस्ट्रॉल लिखा होता है, जनता उसे तुरंत खरीद लेती है, क्योंकि हार्ट अटैक से कौन मरना चाहता है। अब आपको बताते हैं क्या होता है मार्जरिन। जहां मक्खन दूध जैसे नेचुरल पदार्थ से तैयार किया जाता है, वहीं मार्जरिन वेजिटेबल ऑयल यानी पॉम ऑयल जैसी चीजों से बनाया जाता है। इसे अनसेचुरेटेड फैट के फायदे को काफी बढ़ा दिया जाता है, क्योंकि इसे ट्रांस फैटी एसिड और फ्री रेडिकल के साथ पैक किया जाता है। मार्जरिन में सिंथेटिक विटामिन होते हैं और इसमें शामिल कलर नेचुरल नहीं होते। मार्जरिन को खास रंग से ब्लीच किया जाता है और प्रिजर्वेटिव से इस्तेमाल करके इसको लंबे समय तक रखने के लिए कोशिश की जाती है। इसमें केमिकल और कलरिंग एजेंट्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। मार्जरिन ट्रांस फैट और वेजिटेबल ऑयल से बनाया जाता है। इसकी सेल्फ लाइफ इससे बढ़ जाती है, मगर विशेषज्ञ जानकार मानते हैं कि ट्रांस फैट मानव स्वास्थ्य के लिए बहुत बड़ा हानिकारक है, जबकि पोषण के विशेषज्ञ रोजाना थोड़ी सी मात्रा में इसे खाने की सलाह देते हैं।
मार्जरिन का व्यापार करने वाले इसके असली मक्खन होने का भ्रम पैदा करते हैं, जिसके लिए अब तक कोई ठोस कानून देश में नहीं बना हुआ है। सरकार को हालांकि इसके लिए चाहिए कि इस मार्जरिन का रंग Dairy Butter के सफ़ेद और हल्के पीले के रंग पर भूरा आदि करने के नियम बनाए जाएं, यानी इसका कलर बदल दिया जाए, जिससे लोगों को इस उत्पाद को पहचानने में सुविधा हो सके, ताकि उन्हें मक्खन के नाम पर कोई भी होटल या कोई ढाबे वाला मार्जरिन न खिला सके। आप मार्जरिन के बारे में और अधिक अगर जानना चाहते हैं तो गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं। ये मक्खन नहीं बल्कि मक्खन के नाम पर एक बहुत बड़ा धोखा है, जो कि आप और हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ। नमस्कार।